देखिए पूरा देवी पटनम मंडल जो है वो उनके साथ है पूरा उत्तर भारत के लोग उनके साथ है और मुसल्मान इसमें बढ़ चड़कर हिस्सा ले रहे हैं और उसमें मैं भी एक पार्ट हूँ बुलेंशेर हो क्या आए देली हो बहुत लोग आयोध्या जाएंगे और हिंदी का सपना है तन्या कुमारी से लेकर कश्मीर तलक सब अपना है ये धर्ती जागीर है इस धर्ती के हर इंसान की ये कैसी तस्वीर बना दी तुमने हिंदुस्तान की एक समय था एक वक्त जब MNS परमुख राश्ठाकरे का महराश्टा में दबदबा होता था वो जब चाहते थे डंडे के बल पर उत्तर भारतियों को हांकते थे यहां तक कि उन पर आरोप है कि वो गरवती महिलाओं को उत्तर भारत के महिलाओं को भी बच्चा जनने की महराश्टा में अनुमती नहीं देते थे उन पर बहुत सारे संगीन आरोप है उत्तर भारतियों को भाईया जैसे लकब से मलकब करके उनको बदनाम करके उनको भद्धी गालियां देने का भी MNS परमुख पर आरोप है लेकिन अब उट पहाड के नीचे आया है BJP सांसर बिर्जभूशन शरन ने जैसे ही इस बात का ऐलान किया MNS परमुख राश्ठाकरे ने कि वो आयुद्या जाएंगे आयुद्या का दर्शन करेंगे राम जी का दर्शन करेंगे और वहाँ लोगों से मिलेंगे उनका ये एलान उनके गले की हड़ी बन गया बिर्जभूशन शरन भाजपा के सांसर छे बार से लोगसभा के सांसर बिर्जभूशन शरन ने उनके इस दौरे का बिरोत करने का फैसला किया है उन्होंने कहा कि जब तक उत्तर भारतियों से राश ठाकरे माफी नहीं मांग लेते हैं आयद्या की पावन धर्ती पर तो दूर की बात लखनव पर भी उनके पाउं नहीं पढ़ने देंगे उन्होंने उत्तर भारत के लोगों से अपील की है और महाराश्टरा के लोगों से भी अपील की है कि वो राश्ट ठाकरे की बरबरता का बिरोत कर रहा और उनसे कहे कि वो माफी मागें उन्होंने कहा कि मेरा हम लोग शिरी नाम के वंशद हैं बिर्जभुशन शरण ने कहा और हमारा च्छत्रपती शिवाजी महराज से भी वही प्रेम है लेकिन हम MNS परमुक को तब तक घुस्ते नहीं देंगे उत्तर प्रदेश में जब तक वो माफी नहीं मांग लेते हैं उनके इस एलान का उनके इस उत्तर भारतियों के सम्वान में लिए गए बिर्जभुशन शरण के फैसले का समर्थन करने का फैसला किया है डॉक्टर जुबैदुर्रह्मान उर्फ बब्बन ने उन्होंने वतन समाचार से बास्चेट में कहा कि जिस तरह से बिर्जभुशन शरण ने इस बात का एलान किया है हम उनके साथ हैं और हम ही नहीं बलकि भारत के उत्तर भारत के हों या दक्षिड भारत के हों सभी मुसल्मान उनके साथ हैं उन्होंने कहा कि जिस तरह से उनकी सभाओं में उनकी रैलियों में मुसल्मानों की एक बड़ी तादाद आ रही है वो इस बात का संकेत है कि बिर्जभुशन शरण आने वाले दिनों में उत्तर भारतियों के नेता होंगे और उत्तर भारतियों के सम्मान की लड़ाई बिर्जबुशन से जादा दमंगई के साथ आज तक ना किसे ने लड़ी है और शायद ये भविश में भी देखने को ना मिले हूँ उन्होंने कहा कि बिर्जबुशन शरण ने पहले ही इस बात को असपस कर दिया है कि उनको सत्ता से कोई मतलब नहीं है वो छे बार से खुद MP है बेटा भी रहा है उनकी बीवी भी रही है तो सब लोगों ने उनको प्यार दिया है अब सम्मान उत्तर भारतियों के सम्मान की लड़ाई है जिसे बिजबुशन लड़ रहे है उन्होंने कहा कि जब वो दिल्ली आएंगे या प्रश्चमी उत्तर प्रदेश के आ या अलग अलग जबहों का दोरा करेंगे तो मैं डॉक्टर जुबैदर रह्मान बबन अपनी पूरी टीम के साथ अपने साथियों के साथ अपने सहयोगियों के साथ उनके इस लड़ाई में उनका समर्थन दूँगा और मैं लोगों से अपील करता हूँ डॉक्टर जुबैदर रह्मान बबन ने का कि सभी लोग जिन लोगों को राश ठाकरे ने अपमानित किया है चाहे वो उत्तर भारत के हैं और कहीं के भी यह वो लोग आएं और उनको इस बात के लिए मजबूर करें कि वो माफी मागें जब तक माफी नहीं माग लेते हैं तब तक राश ठाकरे मैनेस परमुक को किसी भी सूरत में उत्तर प्रदेश की धर्ती पर कदब नहीं रखने दिया जाएगा डॉक्टर सुबैदर रह्मान बबन ने का कि हमारी विजबूशन शरण से बात हुई है वो उत्तर प्रदेश के साथ साथ बिहाज, जारखन और दूसरी जगों का भी दौरा करेंगे और जिन लोगों को MNS पर्मुक ने सताया है, तकलीफें दी है, परताडित किया है, वो सब के सब लोग सामने आएंगे और जम करके इसका विरोत करेंगे और वो तब तक उसका विरोत करते रहेंगे जब तक वो माफी नहीं मांग लेते हैं उन्होंने का, उन्होंने इस बात का गोशड़ा किया है कि 50,000 लोग आयुध्या उनके प्रस्तावित दौरे का विरोत करेंगे अगर वो आएंगे, लेकिन इस संख्या इससे भी कहीं ज्यादा होगी, इसलिए अभी समय है MNS पर्मुक राश ठाकरे के पास कि उत्तर भारति लड़ रहें अपने दम पर, यह अपने आप में एतिहासिक है और इसकी परशंशा होनी चाहिए, नमस्कार हमारी रिपोर्ट कैसी लगी, जरूर कमेंट बाक्स में अपनी राय दिन, साथ ही हमारी इडू चरण को लाइक शेर और सब्सक्राइब भी करें, आप हमें डूने ौन गयके दिन ओूनी पर यालंशा है और रहें, एक शीष बएमारी रहें दोर्ट कैसी है और रहें, अज़ौन रहें आप हमेंगें